हाव रुफीक्स वान प्लस नाइन कॉल हेंग आउट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लस के डिवाइस में कॉल हेंग आउ तो कैसे आपको यह प्रॉब्लम सॉल्फ करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हो ठीक है तो वीडियो को अन तक देखे जो भी सॉलूशन है उसको फॉलो करें आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर प को इजेक्ट और इंसर्ट कीजिए उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है अगर आभी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाए दोस्तों सेटिंग पर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और यहाँ पर आपको सिस्टेम पर जाना है सेट पर क्लिक करना है रिसेट वाइफाय मोबाइल डेटा और ब्लुटूट पर क्लिक करके नेट्रोक सेटिंग को रिसेट करना है रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ट भर देना है और उसके बाद सेटिंग रिसेट हो जाएगा नेट्रोक का उसके बाद दोस्तों आपने SIEM पर जाईए वर्ड इनेवल किजे आपका वाइफा को डिसेबल किजे एकसेश पॉइंट को रिसेट किजे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे नेट्रोक प्रोप्राब्लम फेस्ट कर रहे हैं तो नेट्रोक को यहाँ पर स्वीच कीजिए ठीक है ऑटमेटिकली या फिर मैनुएली नेट्रोग आप यहाँ पर स्वीच कर सकती है तो यह सारे सोलूशन आप फोलो कीजिए नेट्रोग के नहीं में लेगा आईए एक बार चेक कर लेते हैं तो यहाँ में टाइप करते हैं पाऊर बटन ईंकॉल तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और बोकर एंड कॉल सिस्टेम एक्सेसिबिलिटी के अंदर पर ह्याँ और यह रहा है दो सेटिंग तो यह सेटिंग आपका ओफ होना चाहिए क्योंकि गलती से जब आप power button को प्रेस कर देते तो बार-बार आपका call hangout होते रहेगा और यह चीज़ मेरे साथ करना है तो यहाँ पे फॉन सर्विस सर्च करना तो यहाँ पे फ़ोन सर्विस पर जाइए और उसके बाद आपको problem solve हो चुका होगा तो इस तरह के से calling out problem solve कर सकते हैं by any chance अगर आपको इसके बाद भी problem आते तो जाए setting scroll down करें उसके बाद जाए दोस्तों अपने system के अंदर पे और software को update कर दीजिए जैसी software update होगा आपका problem problem उसी के साथ भी fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से आप अपने mobile के call hangout problem fix कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर आपका जो phone service है उसको भी update जरू किजेगा ठीक है उसको अपडेट करने के लिए आपको simply type करना है phone service और यह मिल जाएगा तो जाकि इसको अपडेट कर लेना और उसी के साथ आपका phone service भी काम करेगा call hangout issue भी fix हो जाएगा तो बस दोस्तों यह था solutions call hangout problem का उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंदे होगा आज के लिए वस इतना ही thanks for watching